आप में से बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आते हैं कि भाई हम 30 दिनों के लिए वीर्यनाश बंद करना चाहते हैं, हम कोई भी गलत काम नहीं करना चाहते हैं, तो कोई ऐसा तरीका बता दो हमें जिससे कि हमारा एटलीस्ट मिनिमम 30 दिन तक brahmacharya ना टूटे। कोई ऐसा तरीका है? बार बार आप brahmacharya का जो नाश कर रहे हो, 30 दिन के अंदर अंदर brahmacharya टूट रहा है, वीर्यनाश कर रहे हो, तो क्या कारण है? मैं आपको यहां पर बता दूंगा डोंट्स में, जहां पर हम बात करेंगे क्या नहीं करना है अगर आप brahmacharya का पालन करना चाहते हो तो, और क्या करना है डूज के बारे में बात करेंगे कि आपको क्या करना है अगर आप 30 दिन का ये जो चैलेंज है इसको पार पाना चाहते हो। यहाँ पर मैंने कुछ पॉइंट्स लिख कर रखे हैं, आप देख सकते हो, इसके बारे में हम बात करेंगे। अगर आप इसको समझ जाते हो तो आने वाले टाइम में 30 दिन तो क्या 300 दिन भी जा सकते हो, लेकिन मेरी एक शर्त है, आपको इस वीडियो को पूरा देखना है, एक एक चीज़ मैं ध्यान से आपको समझाता चलूंगा। और आने वाले कुछ वीडियोस बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर कोई इंसान बचपन की गलतियों के कारण अपनी एनर्जी को खो बैठता है, वीर्य का नाश करता है, तो वो कैसे अपनी एनर्जी को दोबारा से हासिल करेगा। तो आने वाले कुछ वीडियोस बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आपको brahmacharya रिलेटेड जेन्युइन वीडियोस इस तरह मिलते रहते हैं। बात करते हैं डूज की, क्या करना है अगर कोई इंसान brahmacharya का पालन करना चाहता है या फिर 30 दिनों तक वीर्यनाश नहीं करना चाहता। डूज के बारे में बात करते हैं, ठीक है, क्या करना है। पहला point, keep it simple, absolutely simple आपको चीजों को रखना है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, पहले ही दिन से सोचते हैं कि मैं सुबह में भी उठूंगा, मैं पहले ही दिन से अपने भोजन में हर तरह की चीजें ऐड करूंगा जिससे कि मेरा वीर्य की भरपाई जल्दी से जल्दी हो जाए, मैं टाइम से सोऊंगा और एक्सरसाइज भी करूंगा, किताब भी पढ़ूंगा, बुरी संगति से बचूंगा। पहले ही दिन से इतना सब कुछ पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर कोई इंसान ये सोचता है कि मैं 10 साल से गलत काम कर रहा हूं और अचानक से पहले ही दिन एक चमत्कार हो जाएगा, तो वो नहीं पॉसिबल है, ठीक है। आपको चीजों को सिंपल रखना है, स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ना है। आप ये ना सोचें कि 10वें सीढ़ी पर पहुंचना है, पहले आप पहले सीढ़ी पर तो कदम रखें। कीप it simple का मतलब यही है कि आप स्टेप बाय स्टेप चीजों को आगे लेकर जाएं। पहला, अगर आप सुबह में उठना चाहते हैं तो सारा ध्यान आपका होना चाहिए कि किस प्रकार से मैं सुबह उठूं। पहला स्टेप तो वो हुआ। आप ये ना सोचें कि मैं सुबह उठकर एक्सरसाइज करूंगा, फिर मैं योग प्राणायाम से एंड करूंगा, सुबह की शुरुआत मेरी बेहतरीन होगी, इतना ना सोचें। आप सिर्फ इतना सोचें कि मैं एटलीस्ट आज रात जल्दी सोऊंगा तभी उठूंगा, सिंपल है, ठीक है। उसके बाद दूसरा पॉइंट, इंस्पिरेशन के बारे में बात करते हैं। इंस्पिरेशन का मतलब होता है कि अगर आप किसी को देखते हैं, अगर वो brahmacharya का पालन करता है, आपके मन में यह होना चाहिए कि मैं भी कर सकता हूं, अगर वो कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कर सकता, मैं भी करूंगा, ठीक है। ये होता है इंस्पिरेशन। मोटिवेशन के बारे में भी हम बात करेंगे, ठीक है।
तीसरा जो पॉइंट है वो है सपोर्ट। एक सहारा होना चाहिए, एक पिलर होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग पिलर होना चाहिए। वो पिलर क्या होगा मैं आपको बताता हूँ, एक एग्जाम्पल देता हूँ। अगर आप brahmacharya का पालन कर रहे हैं तो अगर आपको किताब पढ़ना पसंद है तो मैं आपको एक किताब सजेस्ट करता हूँ brahmacharya की। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको उसका लिंक दे दूंगा। स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूँ वैसे इंसानों को जो brahmacharya का पालन सीरियसली करना चाहते हैं, ठीक है, जो मजाक में कर रहे हैं, जो सोच रहे हैं कि मैं सिर्फ वीर्य बचा लूँगा, तो आप थोड़ा सा ध्यान से समझें इस चीज़ को। कोई भी चीज़ अगर आप सीरियसली नहीं लेते, खास करके इस मामले में, तो दिक्कत बढ़ेगी। Fourth number point, have faith. आपको भरोसा होना चाहिए, ठीक है, मैं कर सकता हूँ, मेरे से होगा ये, ठीक है। जो भरोसा होता है ना, इतनी ताकतवर चीज़ है ना, अगर आप यकीन कर लो एक बार कि मैं करके दिखाऊंगा तो हो जाएगा। आपको सिर्फ इतना बोलना है, ये होकर रहेगा, ये होगा ही होगा। और जो अब होगा ना, उसका जो रिजल्ट है उससे मैं कभी भी दूर नहीं जा सकता, कोई वो रिजल्ट को मुझसे नहीं छीन सकता। ये फेथ होना चाहिए आपके पास, ठीक है, कि मैं अपना कर्म करूंगा, बाकी जो होगा होगा। आपके ऊपर कोई भी संकट आए, वो फेथ नहीं जाना चाहिए कभी। पांचवा पॉइंट, मेडिटेशन। आपको ध्यान करना है, पांच मिनट के लिए सही आप करें। ये करना है जो मैंने शब्द इस्तेमाल किया वो है बिगिनर्स के लिए, लेकिन असलियत में मेडिटेशन करना नहीं होता, मेडिटेशन में होना होता है, ठीक है। इसके बाद आता है छठा नंबर पॉइंट, चैलेंज योरसेल्फ। आपको खुद को एक चैलेंज देना है कि भाई अगर मैं तीस दिन के लिए भी खुद को ना रोक पाऊँ तो क्या मैं एक असली मर्द हूँ? चैलेंज करें खुद को कि अगर आप दस पुशअप्स लगाते हो brahmacharya के पालन करते हुए तो आप कम से कम बीस लगा लो, पच्चीस लगा लो, कोशिश तो करो, पुश करो खुद को कि मैं खुद को चैलेंज करता हूं, चाहे कुछ भी हो जाए, इस बार मैं पुशअप लगाने जाऊंगा तो इस बार चार या फिर पांच एक्स्ट्रा पुशअप लगाकर ही आऊंगा। Challenge yourself. सातवां पॉइंट, कीप इंप्रूविंग। जैसा कि मैंने आपको बोला, आपको हर एक दिन थोड़ा थोड़ा करके इंप्रूव करना होगा। अगर आपको रिजल्ट्स मिलते हैं तो आपको और भी ज़्यादा मज़ा आने लगेगा, ठीक है। अगर आपको मज़ा नहीं आ रहा ना मेरे भाई, तो समझ लो कि आप ज़्यादा दिन नहीं टिक सकते। ये सच्चाई है। इंसान वहीं पर टिकता है ज़्यादा जहां पर उसको मज़ा आता है। तो आपको मेहनत में भी मज़ा खोजना होगा, पहले खोजोगे फिर brahmacharya खुद आपको मेहनत में मज़ा प्रोवाइड करवाएगा। वो सामने से कहेगा कि आप काम तो करो, आपको खुद मज़ा आएगा, ठीक है। brahmacharya में इतनी शक्ति होती है। ये तो चीज़ें हो गई डूज के बारे में, क्या करना है ये आपने समझ लिया। अब बात करते हैं डोंट्स के बारे में। काउंटिंग डेज, पहला जो सबसे बड़ा गलती जो इंसान करता है वो है दिन गिनना शुरू कर देता है। तीस दिन का चैलेंज है, आपको हर दिन सुबह उठकर ये नहीं बोलना है कि day two, day three, day four हो गया, डे फाइव हो गया, नहीं, ऐसा नहीं करना। अगर आप ऐसा करते हो तो प्रेशर बनेगा, आपके ऊपर प्रेशर बनेगा तो क्या होगा पता है, आप जाकर तोड़ दोगे brahmacharya. बहुत लोग यही गलती करते हैं और फिर कहते हैं कि यार नहीं हो रहा मुझसे। आपको काउंट नहीं करना है, ठीक है? काउंट करने का प्रोसेस ही गलत है। जो करते हैं वो मुसीबत में खुद को डाल रहे हैं, ठीक है? दूसरा पॉइंट है don't worry about N F. N F क्या है? एन एफ है नाइटफॉल, ठीक है? अगर आपका एक दो बार नाइटफॉल हो जाता है शुरुआत में, कोई दिक्कत नहीं है, और जैसे ही आपके कुछ दिन होंगे brahmacharya में चीज़ें आसान होंगी। तीसरा है ट्रिगरिंग। खुद से बहुत सारे लोग क्या करते हैं, खुद को ही ऐसी ऐसी सिचुएशन में डालते हैं जहां पर वो brahmacharya तोड़वा कर ही बैठते हैं। जानबूझकर कुछ लोग होते हैं जो brahmacharya तोड़ना चाहते हैं, ठीक है। चौथा जो गलती बहुत लोग करते हैं, एक्सक्यूजेस देते हैं। कहते हैं कि यार मैं तो अकेला रहता हूँ, मेरी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है, मेरी तो उम्र हो रही है ना, अगर मैं अभी वीर्यनाश नहीं करता तो कब करूँगा। तो ऐसे लोगों को मैं इतना ही कहना चाहूँगा, भाई बहाने नहीं देना है, ठीक है। आपको खुद को ना ही ट्रिगर करना है, ना ही बहाने देने हैं। पांचवा जो गलती, नो फिजिकल एक्टिविटी। बहुत सारे लोग एक्सरसाइज नहीं करते, पसीना नहीं बहाते हैं, शरीर में गर्मी बढ़ती है और इस कारण से बहुत लोगों का हो जाता है स्वप्न दोष, और इससे भी बढ़कर होता है brahmacharya टूट जाता है। सिंपली से मैं आपको कह रहा हूं कि अगर कोई इंसान एक्सरसाइज नहीं करता है, शरीर में गर्मी बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ेगी और आपका मन आपसे कहेगा कि यार कुछ तो तू कर नहीं रहा है, एनर्जी का कुछ तू इस्तेमाल कर नहीं रहा है, जा कर ले, गलत काम कर ले, कम से कम वहां से तो प्लेजर मिलेगा, क्योंकि तू एक्सरसाइज तो करता नहीं है। बस आप जाओगे गलत काम कर बैठोगे, ठीक है। स्टेइंग आइडल, खाली दिमाग शैतान का घर है, कभी भी खाली ना बैठें, ठीक है। सारा दिन काम करें, आप अभी नौजवान हैं, अभी आप काम नहीं करोगे तो कब करोगे। मैं अपने आप को यही बोलता हूं कि समय बहुत कम है, काम करना है तो करना है ही अब, ठीक है। सातवां जो गलती है वो है वाचिंग रॉन्ग स्टफ। गलत चीज़ें देखते हो अगर कोई, तो मैं आपसे क्लियरली ये बात कह देना चाहता हूँ, अगर आप ऐसा कर रहे हो तो 30 दिन का चैलेंज भूल जाओ, ये कड़वी सच्चाई है। और अगर आप सिंसियरली चाहते हो कि 30 दिन पूरे होएं तो आप वो सारी चीज़ों को अपने आप से दूर रखें जो आपके मन में उत्तेजना पैदा करती है, और कोशिश करें, कोशिश करें कि अपने आप को भी साफ़ सुथरा रखें, अपने फ़ोन को भी साफ़ सुथरा रखें, तो चीज़ें आसान होंगी। ये जो मैंने लिखा है यहाँ पर स्टार्ट क्वेश्चनिंग, इसका मतलब समझते हैं? जो चीज़ें आपने पास में कर रखी है, रिग्रेट नहीं करना है, क्वेश्चन करना है, ठीक है। सवाल करना है कि मेरे से जो गलती हुई, ठीक है, उसके पीछे का क्या कारण हो सकता है, मैं इतना ज़्यादा फंस गया वहाँ पर, क्या कारण हो सकता है। और रिपीटिंग द सेम मिस्टेक, ये आपको नहीं करना है। एक ही गलती को बार बार दोहराना सही नहीं होगा, ठीक है। आप एक इंटेलिजेंट इंसान हो और इंसान अगर एक गलती को दोबारा कर रहा है तो भाई फिर तो गड़बड़ है, वो खुद को मुसीबत में डालेगा। मैं चाहता हूं कि आप अगर एक गलती करते हो या किसी को भी देखते हो गलती करते हुए, सीख जाओ वहां से, सीखो सीखो।
कमेंट सेक्शन में बहुत सारे लोग हैं जो कमेंट करते हैं कि भाई कुछ देख लिया मैंने और मेरा हो गया काम तमाम। वहाँ से सीखते हो कुछ? वहाँ से सीखोगे अगर तो चीज़ें आसान होंगी आपके लिए, क्योंकि सारी ज़िंदगी अगर आप गलती कर रहे हो फिर सीख रहे हो तो ज़िंदगी वैसे भी बहुत छोटी है। दूसरों की गलती से भी सीखना ज़रूरी है। सवाल उठाएं अपने आप से कि अगर मैं brahmacharya का पालन कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ? पर्पस होना चाहिए। अगर मेरा brahmacharya टूटा है तो उसके पीछे का क्या रीज़न है? क्या मेरे लिए ये सही हुआ, क्या मेरे लिए ये गलत हुआ? अपने आप से सवाल करेंगे तो जवाब मिलेंगे। और क्वेश्चन हम नहीं करते हैं, यहीं पर हो जाती है सबसे बड़ी दिक्कत। हम चाहते हैं ना आंसर्स खोजना, हमें सवालों के जवाब चाहिए, ठीक है? जो ऑलरेडी अवेलेबल है आपके पास चीज़ें, उनके ऊपर ही प्रश्न चिन्ह लगाना बेहद ज़रूरी है। सवाल उठाएं अपने आप से, सवाल उठाएं, सवाल कि मेरे से जो भी चीज़ें हो रही है, मैं जो भी काम कर रहा हूँ, उसके पीछे का कारण क्या है, ठीक है? अगर आप ऐसा करते हो चीज़ें आसान होंगी। तीस दिन का चैलेंज तो क्या मेरे भाई, आप साठ दिन तक भी जा सकते हो, मैं लिख कर दे रहा हूँ। अगर आप ये चीज़ें फॉलो करते हो, चीज़ें अपने आप आपके पक्ष में आने लगेंगी, ठीक है? ये मैं आपको गारंटी देता हूँ। लेकिन शर्त यह है कि आपको ये करना है और ये नहीं करना है। समझ में आ गया? सवाल उठाने हैं और एक ही गलती को दोबारा आपको नहीं करना है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। और आने वाले कुछ वीडियोस बहुत ही ज़्यादा काम के होने वाले, मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा कि आप किस तरह से अपने वीडियो को बढ़ा सकते हो, ठीक है? और अपने दोस्तों को इस वीडियो को शेयर करो, उनको भी दो, ये जो चैलेंज देख रहे हो आप तीस दिन का, उनको भी दो कि मेरे एक भाई ने वीडियो बनाई है कि क्या करना है क्या नहीं करना है। आप जाकर उनको बोलो और चैलेंज दो अपने दोस्तों के साथ मिलकर। ये जो तीस दिन का चैलेंज है इसको पार करके दिखाओ अगर आप एक असली मर्द हो तो। समझ गए? मिलते हैं अगली वीडियो में।